हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर visual art history with nivi, जहां मिलती है आपको कला से संबंधित संपूर्ण जानकारी, चाहे वह भारतीय कला की जानकारी हो या हो पाश्चात्य कला की जानकारी या फिर मूर्ति कला की। तो आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही खास, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दो चित्रकारों के विषय में, एक तो के वेंकटप्पा और दूसरे समरेंद्रनाथ गुप्त। ये दोनों ही चित्रकार बंगाल शैली से संबंध रखते हैं या बंगाल शैली से जुड़े हुए चित्रकार थे। ये दोनों ही चित्रकार अवनींद्र नाथ टैगोर के शिष्य थे। दोनों ही चित्रकार कलकत्ता कला विद्यालय से शिक्षा प्राप्त करने वाले चित्रकार थे। तो आज की वीडियो आपको बहुत ही खास जानकारी के साथ मिलने वाली है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि मैंने प्रागैतिहासिक काल से लेके क्रमवार chapter_wise पूरी क्लासेस आपको बंगाल शैली तक उपलब्ध करा दी हैं, जिसमें बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकारों के विषय में अभी वीडियोस चल रही हैं, जिसमें मैंने आपको अवनींद्र नाथ टैगोर के विषय में, नंदलाल बोस के विषय में बताया। तो आज की वीडियो में हम के वेंकटप्पा और समरेंद्रनाथ गुप्त के विषय में देखेंगे। इन पर इन्होंने कौन सी किताब लिखी या इन्होंने कौन से चित्र बनाए, इनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये सारी चीजें हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। तो बने रहिएगा हमारे साथ आज की वीडियो में। चलिए हम शुरू करते हैं आज की क्लास को। देखिए, किसी भी चित्रकार के विषय में जानने से पहले सबसे पहले उसकी जन्म तिथि, वो क्या था, किस माध्यम में काम किया, ये जानना जरूरी है। तो के वेंकटप्पा, बंगाल शैली का मंसूर कहे जाने वाले के वेंकटप्पा, जिनका जन्म 1886 या कहीं कहीं 87 ईस्वी मिलता है, ठीक है, दो मिलते हैं, एक तो 1886 मिलता है और दूसरा क्या मिलता है 1887। दो मिलते हैं, तो अगर दोनों पड़े हो तो आप यहाँ पर 87 लगाएंगे, अगर दोनों नहीं है तो आप 86 लगाएंगे। इनका जन्म 1886 ईस्वी में मैसूर के कर्नाटक में हुआ था या कर्नाटक में मैसूर में हुआ था, ठीक है। इनकी मृत्यु भी यहीं पर देख लीजिए कि इनकी मृत्यु 1965 ईस्वी में हुई थी, यह भी आपको ध्यान रखना है। किसी भी चित्रकार का जन्म और मृत्यु तो सबसे पहले याद रखनी है, ठीक है। ये आधुनिक चित्रकारों में आते हैं, बंगाल शैली के चित्रकारों में आते हैं। अब ये क्या-क्या थे, मतलब अगर आपको आ जाए कि निम्नलिखित में से के वेंकटप्पा क्या नहीं थे, तो आप यहाँ पर चुन सकते हैं। ये लघु चित्रकार थे। मुगल शैली का प्रभाव पूरी बंगाल शैली पर है, राजस्थानी शैली का प्रभाव पूरी बंगाल शैली पर है, पहाड़ी शैली का प्रभाव पूरी बंगाल शैली पर है। तो अब कारण है कि जो हमारा प्राचीन चित्रण तकनीकी थी हमारी, वो क्या थी, वो लघु चित्रकला थी, और जिसकी कॉपी हमारे बंगाल के चित्रकारों ने की थी या जिसको पुनः जीवित बंगाल शैली के चित्रकारों ने किया था, तो लघु चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं। रिलीफ चित्रण के लिए ये जाने जाते हैं, उभारदार चित्रण के लिए, रिलीफ माने उभारदार चित्रण, ठीक है। व्यक्ति चित्रकार के रूप में भी के वेंकटप्पा जाने जाते हैं। तो ये चीजें इनकी आपको याद रखनी है। एक व्यक्ति चित्रकार थे, एक लघु चित्रकार थे, एक रिलीफ चित्रण करने वाले चित्रकार थे, और इन्हें बंगाल का मंसूर कहा जाता है।
बंगाल का मंसूर नामक शब्द आते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले जो बात कौंधती है वो ये है कि अच्छा बंगाल का मंसूर मंसूर क्या करता था? पशु पक्षियों का चित्रण बहुत अच्छा करता था। आपसे यहाँ पर क्वेश्चन है कि मंसूर किस शैली में और किस राजा के दरबार में काम करता था, आपको बताना है। मंसूर की तुलना की जा रही है, के वेंकटप्पा की तुलना मंसूर से की जा रही है, तो आपको बताना है मंसूर किस राजा का दरबारी कवि था, ठीक है, कवि नहीं, माफ करना, किस राजा का दरबारी चित्रकार था, ठीक है। अगला, के वेंकटप्पा की शिक्षा, शिक्षा इन्होंने कलकत्ता कला विद्यालय से ली थी और किससे ली थी, तो यहाँ पर याद रखो अवनींद्र नाथ टैगोर से ली थी। तो यहाँ पर आ जाए कि के वेंकटप्पा किसके शिष्य थे, अवनींद्र नाथ टैगोर के थे। के वेंकटप्पा किसके गुरु थे, अवनींद्र नाथ टैगोर के गुरु थे। तो सारी चीजें आपको यहाँ पर क्लियर रखनी है, कोई भी डाउट नहीं रखना है। इन्होंने एक शिक्षक के रूप में मैसूर कला विद्यालय में कार्य किया। ये मैसूर कला विद्यालय में इन्होंने शिक्षण कार्य किया। मैसूर में ही इनका जन्म हुआ, कलकत्ता में इन्होंने शिक्षा ली, क्योंकि उस समय, जिस समय ये चित्रण या हम कहें ये शिक्षा लेने जा रहे थे, उस समय सबसे अच्छी स्थिति में कलकत्ता कला विद्यालय में भारतीय कला की स्थिति थी, इसलिए यहाँ पर इन्होंने शिक्षा ली। इनके ऊपर मुगल तथा राजस्थानी प्रभाव था, स्पष्ट है, लघु चित्रण करेंगे ही, है ना। तो मुगल और राजस्थानी प्रभाव के वेंकटप्पा के ऊपर दिखाई देता है। इनका माध्यम क्या था, तो इनका माध्यम वाश और टेम्परा माध्यम में इन्होंने काम किया है। किसने? के वेंकटप्पा ने वाश माध्यम में और टेम्परा माध्यम में काम किया है। वाश शैली जिसको अवनींद्र नाथ टैगोर ने यहाँ पर प्रचलित किया था जापान के दो चित्रकारों से सीखकर, और क्योंकि इनके गुरु अवनींद्र नाथ थे तो इन्होंने उन्हीं से वाश शैली सीखी और वाश और टेम्परा में माध्यम में बहुत अच्छा काम के वेंकटप्पा ने किया। आपकी यहाँ स्क्रीन पर के वेंकटप्पा जी दिख रहे हैं, आप उनकी छवि भी देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए मैं आपको एक एक पॉइंट समझा दूंगी। इन सारी वीडियोस की पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और पीडीएफ के लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा। लेकिन फिर भी मैं कहूंगी कि आप खुद से इनको लिखिएगा जरूर, अपने पास खुद से बना के रखिएगा। मैं बिल्कुल आपको निचोड़ देती हूँ, ऐसा नहीं कि कोई कहानी सुना दूं या आपको कुछ समझ में ना आए। अगर समझ में नहीं आता तो कमेंट करके बताइए, मैं फिर से समझा दूंगी, ठीक है। तो सबसे पहले इनके प्रमुख चित्रों के विषय में बात करते हैं। प्रमुख चित्र इनके कौन से हैं? राम और स्वर्ण मृग मोस्ट इंपॉर्टेंट चित्र है। अगर इनके आते हैं चित्र तो यहीं से आते हैं, ठीक है। चित्र सारे आप यहाँ से देख लेंगे और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। टीपू सुल्तान, पक्षी का अध्ययन, राम और स्वर्णमृग रामायण से जुड़ा हुआ चित्र है, ठीक है। टीपू सुल्तान चित्र इतिहास से जुड़ा हुआ है। पक्षी का अध्ययन इनका चित्र है। लंका तक पुल का निर्माण, ठीक है, लंका का पुल निर्माण नहीं, लंका तक, ठीक है, लंका तक पुल का निर्माण समुद्र पर, ये चित्र भी मैं आपको आगे दिखा दूँगी। आपको माध्यम मैंने बता दिया, इन्होंने वाश माध्यम में काम किया, मतलब इनके चित्रों में बहुत ज्यादा सॉफ्टनेस दिखेगी, बहुत ज्यादा कोमलता दिखाई देगी, ठीक है। ऊटी एवं कोडाई के ना, कोना, केनाल के दृश्य, माफ करना, ऊटी एवं कोडाई केनाल के दृश्यों का अंकन किसने किया है? तो के वेंकटप्पा ने किया है। एक व्यक्ति चित्र भी इन्होंने बनाया जिसको नाम दिया इन्होंने मासी। वीणा से सन्ना, यह भी चित्र के वेंकटप्पा के द्वारा बनाया गया है, याद रखिएगा आप लोग। अर्धनारीश्वर, आपने पिछली वीडियो अगर मेरी देखी है तो आपको बताना है कि अर्धनारीश्वर चित्र किस एक और चित्रकार ने बनाया, टेम्परा माध्यम में बनाया, इंपॉर्टेंट चित्र है, ठीक है। महाशिवरात्रि चित्र के वेंकटप्पा के द्वारा बनाया गया है। सूर्यास्त के लैंडस्केप इन्होंने बनाए। शिक्षक बुद्ध एक चित्र के वेंकटप्पा के द्वारा बना हुआ है। बुद्ध एवं शिष्य के वेंकटप्पा का चित्र है। गुरु अवनींद्र, अवनींद्र इनके गुरु थे, उनका पोर्ट्रेट बनाया इन्होंने के वेंकटप्पा ने। मुदालियर चित्र के वेंकटप्पा का है। मृग तृष्णा के वेंकटप्पा के द्वारा बनाया गया चित्र है। भिक्षा मांगते भिक्षुक का चित्र भी इन्होंने बनाया है। राम विवाह मोस्ट इंपॉर्टेंट चित्र है, ये याद ही रखना है। आप यहाँ पर जो चित्र देख रहे हैं ये राम विवाह चित्र है जो कि वेंकटप्पा आर्ट गैलरी मैसूर में रखा है। अब यहाँ पर एक पॉइंट आपको और मिल जाता है कि वेंकटप्पा आर्ट गैलरी कहाँ है, तो मैसूर में है। यहाँ आप देखेंगे राम भगवान के गुरु जी जो है वो राम भगवान को लिए खड़े हैं, गुरु विश्वामित्र और गुरु वशिष्ठ, माफ करना, ये खड़े हैं राम भगवान को लेकर। यहाँ माता सीता को दिखाया गया है हाथ में फूलों का हार लिए और यहाँ टूटा हुआ धनुष रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर राम भगवान अपने गुरु के साथ खड़े हैं और यहाँ माता सीता जो है धनुष, क्या बोल रही हूं मैं, माता सीता हार लिए हुए खड़ी हैं जो कि राम भगवान को पहनाने जा रही हैं। भावात्मकता देखिए कि लज्जा से उनका सिर जो है झुका हुआ दिखाया गया है और राम हाथ बढ़ाकर उन्हें आगे की ओर लाने आने का हम कह सकते हैं कि इशारा कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये राम विवाह चित्र किसने बनाया है? के वेंकटप्पा ने बनाया है, वाश पद्धति में बनाया है। वेंकटा, वेंकटप्पा आर्ट गैलरी मैसूर में ये चित्र रखा हुआ है। वर्निंग ऑफ लंका या लंका दहन, ये चित्र भी इंपॉर्टेंट है, आगे मैं आपको ये चित्र दिखाऊँगी इनके। रावण फाइटिंग विद जटायु, या रावणा लिखा है, रावण फाइटिंग विद जटायु या रावण का जटायु से युद्ध, यह भी चित्र किसने बनाया है? के वेंकटप्पा ने बनाया है। Rama sending his secret ring for Sita, signet लिखा है यहाँ, secret ring for Sita. Ram अपनी एक हम कह सकते हैं छुपाई हुई अंगूठी जो है सीता के लिए भेजते हैं हनुमान के हाथ से। जब हनुमान जी जाते हैं माता सीता की खोज के लिए तो राम सीता जी को एक अंगूठी देते हैं। तो Rama sending his secret ring for Sita. The death of Marichi Marichi का वध या मारीची की मृत्यु। रिटर्निंग ऑफ़ रामा, राम का अयोध्या आगमन या राम को अयोध्या लौटते हुए दिखाया है के वेंकटप्पा जी ने, यह भी आपको याद रखना। बिल्डिंग ऑफ़ रामाज ब्रिज मतलब राम ने जो पुल का निर्माण किया था लंका के लिए, उसी लंका तक पुल का निर्माण या बिल्डिंग ऑफ़ रामाज ब्रिज, ये चित्र लगभग सेम है। और वीणा की मतवाली, ये चित्र भी के वेंकटप्पा ने बनाया है। आपको यहाँ पर बताना है कि वीणा वादिनी चित्र किसका है, वीणा वादिनी चित्र किसका है। यहाँ मैंने बताया वीणा की मतवाली, तो ये के वेंकटप्पा के द्वारा बनाए गए चित्र हैं। एक बार फिर दोहरा देती हूँ, राम और स्वर्ण मृग, टीपू सुल्तान, पक्षी का अध्ययन, लंका तक पुल का निर्माण, ऊटी और कोडाई केनाल के दृश्य, मासी व्यक्ति चित्र है, वीणा से सन्ना, अर्धनारीश्वर, महाशिवरात्रि, सूर्यास्त लैंडस्केप, शिक्षक बुद्ध, बुद्ध एवं शिष्य, गुरु अवनींद्र, मुदालियर, भिक्षा मांगते, राम का विवाह, Venkatappa art gallery, burning of Lanka, Lanka Dahan, Ravan fighting with Jatayu, Ram sending his secret ring for Sita, the death of Marich, returning of Rama, building of Rama's bridge और वीणा की मतवाली। ये सारे चित्र किसने बनाए हैं? तो के वेंकटप्पा ने बनाए हैं, जो अपने आप में बहुत ही सिद्धहस्त कलाकार हैं। अब के वेंकटप्पा से जुड़े हुए कुछ एक पॉइंट हैं जो पेपर में आते हैं। आप यहाँ मत सोचना कि मैडम बहुत कम में निपटा रही हैं, मैं वो बता रही हूँ जो आपके पेपर में जिस चित्रकार से आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल भी किसी डाउट में नहीं आना है। अगर कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। के वेंकटप्पा का रंग विधान बहुत ही मधुर था और चटकीला था। आप चित्रण विधान देखेंगे, बहुत सॉफ्टनेस, बहुत ही अच्छा, मन को अच्छा लगने वाला है और कहीं पर कहीं कहीं पर चटकीला रंग विधान इन्होंने प्रयोग किया है। इनका पशु पक्षी चित्रण जो था मुगल चित्रकार मंसूर के समान था, इसीलिए इन्हें बंगाल शैली का मंसूर कहा जाता है। बंगाल शैली का मंसूर किसे कहा जाता है, क्वेश्चन आ सकता है तो आप लगा देंगे के वेंकटप्पा को जी बंगाल शैली का मंसूर कहते हैं। इनके पूर्वज जो थे, के वेंकटप्पा के पूर्वज जो थे, विजयगढ़ के दरबारी चित्रकार थे और वही यही कारण है कि आगे चलकर के वेंकटप्पा ने भी चित्रण किया और एक अच्छा चित्रण किया जो कि बंगाल शैली के चित्रकार के रूप में इनका चित्रण कार्य और इनको जाना गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो चित्र आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर के वेंकटप्पा की कुछ चित्र भी मैं आपको दिखा दूंगी।
ये चित्र जो है Rama sending his secret ring for Sita, शिलाओं में, पहाड़ों में राम भगवान बैठे हुए हैं और बहुत ही सिंपल दिखाया इन्होंने राम को। अगर वनवासी दिखाया तो कोई एक आभूषण तक नहीं, श्यामल शरीर और बहुत ही कोमल हाथ पैर, और यहाँ धनुष पड़ा हुआ है, हनुमान जी को अंगूठी दे रहे हैं कि अगर आपको सीता मिले तो उन्हें ये देना। तो ये राम के द्वारा हनुमान जी को अंगूठी दिए जाने का दृश्य है, Ram sending his secret ring for Sita. ये चित्र है, आपको ये याद रखना है किसके द्वारा बनाया गया है, के वेंकटप्पा के द्वारा बनाया गया है। अगला ये जो चित्र आप देख रहे हैं ये है रिटर्निंग ऑफ रामा, मतलब राम का अयोध्या आगमन या राम की वापसी। यहाँ पर माता सीता को दिखाया गया है, राम भगवान अपनी उंगली का इशारा करके उन्हें नीचे का दृश्य या अपने राज्य के विषय में बताते हुए आ रहे हैं। यहाँ पुष्पक यान जो कि रावण के द्वारा जीता गया था कुबेर से, उस पुष्पक यान को दिखाया गया। यहाँ देखिए पुष्पक यान में भी पक्षी के पंख इतने सजीव बनाए हैं इन्होंने कि लगता है कि हाँ बहुत ही खूबसूरती से इसको बनाया गया है। पीछे हनुमान जी को दिखाया गया है। तो ये रिटर्निंग ऑफ रामा है। यहाँ है लंका तक पुल का निर्माण या बिल्डिंग ऑफ रामाज ब्रिज। तो राम का जो लंका तक पुल का निर्माण है, यहाँ एक बंदर को पत्थर उठाए हुए दिखाया गया है, एक दूसरा बंदर इनको उठवा रहा है, एक काला बंदर जो कि उनका सहयोग कर रहा है या राम राम लिख रहा है। तो वही पुल के निर्माण का दृश्य जो बहुत ही सॉफ्ट तरीके से दिखाया गया है, ये किसने दिखाया है, के वेंकटप्पा ने दिखाया है, ठीक है। ये जटायु वध, ठीक है, रावण फाइटिंग विद जटायु, ये जटायु वध चित्र जो है, यहाँ देखिए ये एक पक्षी जटायु को दिखाया गया है जो रावण के तीर को उसने पकड़ रखा है या त्रिशूल को पकड़ रखा है, या रावण के, जब आप इसकी दृश्य मुद्रा देखेंगे ना तो बिल्कुल आई, आप इसका आई कांटेक्ट देखिए, यहाँ पर बिल्कुल इससे मिलता हुआ दिखाया गया, इतनी ज्यादा भावात्मकता। और यहाँ सीता जो, अगर आप लोगों ने कभी रामलीला या रामायण की कहानी सुनी है तो माता सीता अपने आभूषण गिराती हुई जाती हैं, तो यहाँ पर बिल्कुल जैसे कहें कथानक के अनुसार चला है। तो यहाँ देखेंगे, यहाँ माता सीता अपने आभूषण डालते हुए नीचे की ओर आभूषण डाल रही हैं और यहाँ जटायु जो है रावण से सीता माता को बचाने का प्रयास कर रहा है। यहाँ सीता को दिखाया गया और ये वही पुष्पक विमान जिससे राम की घर वापसी उन्होंने दिखाई। बादलों का बहुत सुंदर चित्रण और जटायु की चोच देखिए कितनी जीवंत बनाई है इन्होंने, मतलब पूरा चित्र ही बहुत जीवंत बनाया है। तो रावण क्योंकि वो भयावह है, वो राक्षस है, तो उसको काले या नीले रंग से बनाया है। तो रावण फाइटिंग विद जटायु या रावण जटायु युद्ध, ये चित्र भी इन, इनके द्वारा बनाया गया, के वेंकटप्पा के द्वारा। यहाँ बर्निंग ऑफ लंका, लंका दहन या लंका का जलना ये बनाया है के वेंकटप्पा ने। यहाँ हनुमान जी को दिखाया है। धुएं का चित्रण कितना सुंदर तरीके से किया गया। लंका के होल जो है ये हम कह सकते हैं जिनको क्या कहते हैं, सीखचे या रोशनदान, इनमें से धुआँ निकल रहा है, लंका को जलाने के बाद हनुमान जी उड़ते हुए दिखाए गए हैं। तो ये सारे चित्र के वेंकटप्पा के द्वारा बनाए गए हैं। तो ये के वेंकटप्पा थे। आशा करती हूँ ये आपको समझ में आ गए होंगे। अगर कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, लेकिन अभी जाइएगा नहीं, क्योंकि इसके आगे आपको समरेंद्र नाथ गुप्त के विषय में मैं आपको बताऊंगी। बहुत थोड़ी सी जानकारी उनसे रिलेटेड रहती है जो आपको जाननी जरूरी है। अगले जो हमारे चित्रकार हैं वो है समरेंद्र नाथ गुप्त। अठारह सौ सड़सठ से उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी तक इनका समय रहा, या मतलब इनका जीवन काल रहा। इनका जन्म अगर हम देखें समरेंद्र नाथ गुप्त का, यहाँ पर थोड़ी सी मिस्टेक है, सड़सठ नहीं होगा, माफ करना मुझे, अठारह सौ सतासी ईस्वी है, ठीक है, अठारह सौ सतासी ईस्वी, यहाँ सड़सठ लिखा है, मैंने वही पढ़ दिया। अठारह सौ सतासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ और कहाँ हुआ तो कोलकाता में ही इनका जन्म हुआ और कोलकाता में ही इन्होंने अवनींद्र नाथ से शिक्षा ली थी, अवनींद्र नाथ टैगोर से। तो जन्म यहाँ पर याद रखना अठारह सौ सतासी ईस्वी, ठीक है। तो यहाँ पर जो गलती हुई है इसको मैं सुधार दूंगी। इनकी शिक्षा कहाँ हुई? कोलकाता में इनकी शिक्षा हुई। मेयो आर्ट कॉलेज लाहौर से इन्होंने शिक्षा ली थी, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। मेयो आर्ट कॉलेज लाहौर से इन्होंने शिक्षा ली, उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी, तो ये भी आपको याद रखना है। मेयो आर्ट कॉलेज लाहौर में ये एज ए टीचर के रूप में इन्होंने काम किया या शिक्षक के रूप में इन्होंने काम किया। शिक्षा इन्होंने कहाँ से ली? कोलकाता से ली। कुछ मैं गलत बोल गई हूँ तो माफ कर देना। इनके प्रमुख चित्रों की बात करें तो कजरी नृत्य इनका चित्र है, हम्माम एक इनका चित्र है, मकड़ी का जाल चित्र है, कोयल की पुकार समरेंद्र नाथ गुप्त का चित्र है, टूटा हुआ तार समरेंद्र नाथ का चित्र है, कश्मीर की झीलों तथा पहाड़ों के बहुत सारे चित्र समरेंद्र नाथ गुप्त ने बनाए हैं। आपकी स्क्रीन पर ये समरेंद्र नाथ गुप्त दिख रहे हैं, जिनको आप देख सकते हैं। काफी रॉयल चेहरा इनका लगता है, बहुत ही अच्छे चित्रकार के रूप में ये जाने जाते हैं। इसी के साथ एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जोगी मारा के चित्रों की प्रतिलिपियां या प्रतिकृतियां असित कुमार हलदार के साथ समरेंद्र नाथ गुप्त ने भी बनाई थी। इन्होंने उनके साथ जाकर वहां काम किया था। जोगी मारा की प्रतिलिपियां अब आपको बतानी है कि वर्तमान में कहाँ रखी हुई है, जो असित कुमार हलदार और इन लोगों ने बनाई थी। आपसे ये क्वेश्चन है, आपको ये बताना है। आपकी स्क्रीन पर जो चित्र दिख रहा है ये है कजरी नृत्य, जो कि समरेंद्र नाथ गुप्त ने बनाया है। आप इसे देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत चित्र है। वाश और टेम्परा वाश माध्यम में इसे बनाया है समरेंद्र नाथ गुप्त ने। इनके विषय में बहुत ज्यादा डिटेल में जानकारी मिलती नहीं है, किताबों को भी मैंने देखा ढूंढा तो जितनी मिली मैंने आपको बता दी। फिलहाल इससे बाहर कुछ नहीं आता है, तो आपको ये चीजें यहाँ पर ध्यान रखनी होगी। इन्होंने चित्रण बहुत सुंदर किया है, चित्र भी इनके मैंने आपको बता दिए। आपको एक भी पॉइंट यहाँ पर अगर गड़बड़ लग रहा है तो आप मुझे बता सकते हैं। चलिए, तब तक के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल पर नए हैं तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। Thank you, thanks for watching.